Hello friends, welcome to my YouTube channel. मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम आपको sabyasachi blouse stitching करके बताने वाले हैं और इसमें इसका डिज़ाइन बना हुआ है जो आजकल बहुत ही ट्रेंड में चल रहा है। तो फ्रेंड्स, video को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना है। आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो चलते हैं, इसको स्टिच करते हैं। तो देखिए, ये हमने अस्तर और दोनों को cutting करके रखा है। तो फ्रेंड्स, और इस ब्लाउज़ का साइज़ है चौवालीस इंच, तो चौवालीस साइज़ का है, तियालीस या चौवालीस आप दोनों में इसको बना सकते हो। तो फ्रेंड्स, इसको बनाने के लिए हमें सबसे पहले ब्लाउज को इस तरह से उल्टा रखना है और गले पर सिलाई लगा देनी है। तो देखिए किस तरह से हमें बनाना है। तो ये हमने गले पर सिलाई लगा दी है। अब हमें इसको cutting कर लेना है। तो फ्रेंड्स, हम इसको स्टेप बाय स्टेप बनाकर दिखाने वाले हैं, बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाकर दिखाने वाले हैं। तो देखिए, इसमें हमें कट कर लेना है और इसको इस तरह से हमें सीधा कर लेना है और हमें इस पर प्रेस लगा लेना है। आप ऐसे भी कर सकते हो। तो देखिए, ये हमने प्रेस लगा लिया है। अब हमें गले पर सिलाई लगानी है। तो देखिए, इस तरह से हमें सिलाई लगानी है। अगर आपको इसकी cutting की video देखनी है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दे दूंगी, आप वहां जाके देख सकते हो। मैंने स्टेप बाय स्टेप इसकी cutting कर रखी है। तो देखिए, ये हमने चारों तरफ सिलाई लगा ली है और इसको हमें इस तरह से रख देना है। तो देखिए, अब हमें इसमें टक्स लगाने हैं। तो हमें पहले सबसे पहले यहाँ से हमें नापना है। तो हमें साढ़े दस या दस इंच पे इसको लगाना है। तो देखिए, इस तरह से हमें इस तरह निशान लगा देना है और हमें इसको ढाई इंच रखना है। ढाई इंच का हमें टक्स देना है क्योंकि हमारा बहुत ही हैवी साइज है। तो देखिए, इस तरह से हमें इसको टक्स लगा लेना है। अब हमें इसको इस तरह से पलटना है और पहले हमें इसमें इस तरह से निशान लगा लेना है। इस निशान को सीधा कर लेना है इस तरह से। तो फ्रेंड्स, cutting की video आप ज़रूर जाके देखना, उसमें स्टेप बाय स्टेप हमने cutting कर रखी है पूरी डिटेल के साथ में, कंधे सब बहुत कुछ जानकारी उसमें हमने दी है, तो उसे हम आप ज़रूर जाके देखिए। तो देखिए, इस तरह से हमें दोनों साइड में निशान बना लेना है। और अगर आपको कोई भी साइज़ का Blouse cutting करना है और stitching करना है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हो। तो देखिए, इस तरह से हमें टक्स लगा लेना है। तो फ्रेंड्स, इसकी फिटिंग बहुत ही परफेक्ट आती है, इतनी प्यारी आती है। तो देखिए, इस तरह से हमें इस साइड में भी हमें टक्स लगा लेना है।
तो देखिए ये हमने दोनों साइड में टक्स लगा लिया है और इसमें गला भी हमें छोटा करना है, तो गले को किस तरह से छोटा करना है वो भी हम आपको इसमें बताने वाले हैं। अब हमें इसमें तीरा लगाना है। पहले हमें इस निशान इस तरह से इस पे सिलाई लगाते हुए और इसको cutting कर लेना है दोनों साइड में इस तरह से। अब हमें इसमें तीरा लगाना है, तो तीरा ये हमने तीरा लिया है, इसमें से ही हमने cutting किया है। तो सबसे पहले हमें तीरे को उल्टा रखना है इस तरह से। अब हमें दोनों साइड में इस पर सिलाई लगा देनी है। तो देखिए हमने दोनों साइड में सिलाई लगा दी है। अब हमें इसमें कट्स लगा लेना है। अब इस तरह से इसको सीधा कर देना है हमें पलट के। तो देखिए ये हमने सीधा करके इस पर प्रेस लगा लिया है। तो फ्रेंड्स प्रेस लगाने से बहुत ही प्यारी फिटिंग वो फिनिशिंग आती है। अब हमें इस तरह से इसको रखना है और यहाँ पे हमें इसको पिनअप कर लेना है। अब इसको पिनअप करके हमें इस पर सिलाई लगानी है एक साइड से। तो फ्रेंड्स ये बिल्कुल सिंपल तरीका है, आप इस तरह से sabyasachi blouse को स्टिच कर सकते हो। तो देखिए अब हमें इसको टक्स को हमें इस तरह से अंदर की ओर पलेट देना है। अब हमें पिन को हटा लेना है। तो देखिए इस तरह से हमें ये हमारा ब्लाउज फ्रंट पार्ट बनके रेडी हो चुका है। तो देखिए अब हमें बैक पार्ट को तैयार करना है। तो फ्रेंड्स video को पूरा देखना है, आपको स्किप नहीं करना है। हम इसमें गला छोटा करके भी बताने वाले हैं और इस हमें डबल सिलाई इस पे लगा लेनी है। तो देखिए इस तरह से हमें डबल सिलाई लगानी है। नीचे हमें टक्स पे ध्यान देना है। टक्स को टक्स को हमें इसी तरह से पलटना है, इसके अंदर नहीं आना चाहिए। तो देखिए ये हमारी डबल सिलाई हो चुकी है। तो देखिए इतना प्यारा लुक इसका आ रहा है। अब हमें नीचे की ओर भी सिलाई लगा लेनी है।
तो देखिए ये हमने सिलाई लगा ली है नीचे। अब हमें ये कपड़ा लेना है, इसमें से बचा हुआ स्लीव्स के लिए लिया था हमने, जो ये इसको हमें कपड़े को हमें अस्तर पे सिलाई लगानी है, इस तरह से अस्तर लेना है। तो देखिए किस तरह से हमें इस पे सिलाई लगानी है। अब हमें इसको इस तरह से कट कर लेना है। अब इसको फोल्ड करना है और फोल्ड करके हमें अस्तर पे सिलाई लगानी है। तो देखिए इस तरह से हमें फोल्ड कर देना है। अब हमें इस तरह से इस गले पे रखना है इसको, गले के नीचे। तो देखिए हमें इस तरह से इस पे सिलाई लगा देनी है अब। तो फ्रेंड्स इससे गला भी छोटा हो जाएगा और डिजाइनर भी बन जाएगा। तो देखिए गला छोटा होने के साथ साथ हमारा ब्लाउज भी डिजाइनर बन चुका है। अब हमें इसका बैक पार्ट तैयार करना है। तो देखिए ये हमने बैक पार्ट को लिया है। अब हमें इसके गले पर सिलाई लगानी है और नीचे भी हमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए ये हमने सिलाई लगा दी है। अब एक्स्ट्रा कपड़े को हमें कटिंग कर लेना है। इस तरह से हमें कटिंग कर लेना है। अब हमें इसमें छोटे छोटे कट्स लगा देने हैं। तो देखिए ये हमने कट्स लगा दिए हैं। अब हमें इसको सीधा कर लेना है। तो देखिए ये हमने सीधा कर लिया है और इस पर प्रेस भी लगा लिया है। तो देखिए ये हमारा बैक पार्ट है। अब हमें इसको किस तरह से तैयार करना है, तो पहले हमें नीचे चारों तरफ इसमें सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए ये हमने सिलाई लगा दी है। अब हमें इसमें डोरी अटैच करना है। तो ये हमने इस तरह से डोरी अटैच कर लेनी है और हमें गले पर सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स इसको हमें बैक हुक बनाना है, इसके बैक में हुक लगाना है।
तो देखिए, ये हमने गले पर सिलाई लगा दी है। तो फ्रेंड्स देखिए कितना प्यारा इसका लुक आ रहा है गले का, शेप भी बड़ा प्यारा आ रहा है इसका। अब हमें इसमें इस तरह से फोल्ड कर देना है और सेंटर पे इसको मिला लेना है बीच सेंटर में, और बीच सेंटर में से हमें इसको कट करना है। तो देखिए इस तरह से हमें कट कर लेना है। अब हमें कट इस पे सिलाई लगानी है। तो देखिए ये हमने सिलाई लगा ली है। अब हमें इसमें बैक वो आई पट्टी और हुक पट्टी लगानी है। तो इस तरह से इसको हमें जितना हमारा हमारी पट्टी है उतना हमें आई पट्टी के लिए यूज करना है। तो देखिए इस तरह से हमें इसको रखना है और सिलाई लगा देनी है। तो देखिए अब हमें इसको इस तरह से फोल्ड करना है और हमें इसके उप-, इसके ऊपर इसको रखना है और हमें इस पे सिलाई लगानी है। तो देखिए अब हमें इस पे आई पट्टी लगानी है, हुक पट्टी। तो हमें इस तरह से इसको रख देना है। तो फ्रेंड्स ये बिल्कुल परफेक्ट तरीका है, बिल्कुल सिंपल तरीका है। इसको फोल्ड करके हमें इसके ऊपर सिलाई लगानी है। तो देखिए ये हमारी हुक पट्टी भी तैयार हो चुकी है। तो देखिए बिल्कुल बराबर आ रही है। अब हमें इसमें टक्स लगाने हैं। इस साइड में भी हमें टक्स लगा लेना है। तो देखिए दोनों साइड में हमने टक्स लगा लिए हैं। अब हमें स्लीव्स तैयार करनी है। तो देखिए इस तरह से हमें इसको फोल्ड करना है और फोल्ड करते हुए हमें इस पे सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स इसके हमें चारों तरफ सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए ये हमने दोनों स्लीव्स को बना लिया है। अब हमें सारे पार्ट्स को अटैच करना है।
तो देखिए ये हमारे बैक पार्ट है और फ्रंट पार्ट है, तो इसको हमने यहाँ से अटैच कर लिया है और हमें इसमें स्लीव्स भी अटैच कर लेनी है। तो देखिए ये हमने स्लीव्स को भी अटैच कर लिया है। अब इस हम आपको इसकी फिटिंग बताने वाले हैं, तो मैं किस तरह से इसकी फिटिंग लगाती हूँ। तो फ्रेंड्स जो हम cutting करते वक्त जो हम निशान लगाते हैं फिटिंग का, तो हमें उस यहाँ पे आके, तो देखिए यहाँ से आपको ध्यान देना है, तो यहाँ से हमें अंदर की ओर लेना है। तो देखिए यहाँ से हमने अंदर की ओर ले लिया है आधा इंच, और हमें जितनी हमारी स्लीव्स की गोलाई है उतना हमें इस तरह से गोलाई दे देनी है। तो देखिए अब हमें इस साइड में भी हमें, तो देखिए ये हमने अंदर की ओर आधा इंच लिया था, क्योंकि इससे आर्म होल के नीचे फुग्गा नहीं बनता है आधा इंच अंदर की ओर लेने से। तो इस तरह से हमें इस इस साइड भी सिलाई इसी तरह से लगा लेनी है। तो देखिए इस तरह से हमें सिलाई लगा लेना है। अब हमें इसको सीधा कर लेना है। तो फ्रेंड्स देखिए ये हमारा ब्लाउज बन चुका है और बैक पार्ट में हम इसके, इसमें लटकन में हमें कुछ डिज़ाइन बना लेना है, जो आप जो भी बनाना चाहते हो वो बना लेना। तो फ्रेंड्स देखिए ब्लाउज़ हमारा बन चुका है। कैसा लगा आपको Blouse design? अगर आपको ब्लाउज़ अच्छा लगा है, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, share और सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। और फ्रेंड्स हमें सपोर्ट कीजिए और इसी तरह से हमारे चैनल पर बने रहे। हम आपको ऐसे ही ब्लाउज लाते रहेंगे, Designer Blouse. तो देखिए ये हमने इसमें लटकन भी लगा ली है। तो हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट video में, तब तक video में बने रहे।